So welcome back to today's Wits and I am your Ashutosh sir. Finally यहाँ पे खड़े हुए मुझे 16 अक्टूबर 2021 के बाद, 16 अक्टूबर 2021 को मैंने एक वीडियो बनाई थी of studies by Francis Bacon. उस टाइम को पास्ट हुए 14 महीने हो रहे हैं, 14 months had been passed away. So अभी ये वीडियो हम जो पढ़ा बनाने जा रहे हैं आपको, the mirror poem by Sylvia Plath. Actually ये जो है allahabaduniversity के बीए थर्ड ईयर में पोइट्री में लगी हुई है, उनका जो SYLLABUS है 15 पोइट्रीज। तो अगर आप allahabaduniversity से हैं, अगर आप बीए थर्ड ईयर में हैं, तो आपकी लाइव क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। आपको पता ही है 100% SYLLABUS आने वाला है, उसकी लाइव क्लास स्टार्ट हो रही है सेकेंड ऑफ जनवरी में। तो बच्चों को थोड़ा ट्रस्ट नहीं था कि ये क्लास कैसी होगी, फेक है, कुछ तो जो है फ्रॉड बोल रहे थे बहुत कुछ। तो हमने कहा ठीक है रुक जाइए, एक वीडियो हम अपलोड कर रहे हैं, उस वीडियो को पहले पढ़ लीजिएगा, फिर उसके बाद आके लाइव क्लास ज्वाइन करिएगा। तो वहाँ पे जो है चार चार ड्रामा, यानी कि आपका ड्रामा और आपका Fiction और आपकी 15 पोइट्रीज पूरा पढ़ाया जा रहा है, 100% SYLLABUS कवर किया जाएगा। ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना करके बता दिया है how To Prepare your SYLLABUS, उसमें मैंने पेपर पैटर्न पढ़ाया हुआ है, आप जाके वो देख सकते हैं। उसमें मैंने बताया हुआ है कि किस यूनिट से किस पेपर में कितने मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और उससे आप कैसे हैंडल कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, जाके उसको ज़रूर देख लीजिएगा। आज फिलहाल हम पढ़ने जा रहे हैं mirror poem, and thanks to allahabaduniversity कि आपने मुझे यहाँ पे खड़े होने मजबूर किया है। अदरवाइज़ 14 महीने बीत गए हैं, <laughs> मैंने एक भी जो है एकेडमिक वीडियो शूट नहीं की है। तो फाइनली की लाइव क्लासेस बहुत चल रही है, तो लाइव क्लासेस में बिजी रहते हैं। अब हम पढ़ाने जा रहे हैं आपकी mirror poem by Sylvia Plath. Sylvia Plath को पहले समझना पड़ेगा, ठीक है। एक वो पोएटेस है, मतलब कवित्री हैं। तो एक्चुअली उनकी जो मैरिड है, यानी जो मैरिज शादी हुई थी वो एक पोएट से हुई थी, but still she was suffering from insomnia in 1962। पहले तो समझना पड़ेगा। देखिए एक दो चीज़ें, 1939 से लेकर 1945 तक क्या हुआ था पता है आपको? <laughs> वर्ल्ड वॉर सेकेंड हुआ था। अमेरिकन पोएट है, अमेरिकन ने भी पार्ट लिया हुआ था, ठीक है। अगर कि आप डेट ऑफ बर्थ भी देखेंगे तो आप डेट ऑफ बर्थ देख सकते हैं 1932 टू 1963। याद कैसे रहेगा सर? बड़ा आसान है। 1939 से जो है ठीक जो है 7 साल पहले पैदा हुई है। 1939 में वर्ल्ड वॉर हुआ था, स्टार्ट हुआ था, उसे 7 साल पहले यानी कि 1932। अब एंडिंग कैसे याद रहेगी सर? तो देखिए 3 को वहीं रखो, मतलब उधर भेज दो, और 3 2 जा 6, तो 63 याद हो गया ना। तो 1932 से लेकर के 1963, इसमें दो डेट है जो इंपॉर्टेंट है, वो है 1961, उसी में तो ये जो है इन्होंने लिखी है, और 1962 इंसोमेनिया से गुजर रही थी और बाद में ये सुसाइड कर लेती है। सीरियसली ओवन हो समझते हो, जिसमें खाना गरमाया जाता है उसमें सर रख करके ये कार्बन मोनोऑक्साइड की कमी होने की वजह से कुछ सिनेरियो है वहाँ पे उनकी सुसाइड अटेम्प्ट है, ठीक है। अच्छे खासे घर में थी फिर भी सुसाइड कर लेती है, वाई?
समझेंगे, ठीक है, पोएम में बहुत कुछ मिलेगा। अगर हम पब्लिकेशन की डेट की बात करते हैं तो 1971 में पोस्टमसली, पोस्टमसली वर्ड का मतलब क्या होता है, यानी मरणोपरांत, मरने के उपरांत, मरने के बाद पैदा, वो पैदा करें, <laughs> मरने के बाद ये पब्लिश हुई है क्या, पोएट्री। लेकिन कहाँ पब्लिश हुई है, एक कलेक्शन में पब्लिश हुई है, sylviaplath के पोएट्री के कलेक्शन है। कलेक्शन का एक नाम था crossing the water. Sir collection का नाम कैसे रहेगा भैया, पानी ज़्यादा क्रॉस मत करो वरना मर जाओगे, सुसाइड किया, थोड़ा बहुत माइंड में रख लेना, क्रॉसिंग द वाटर ये कलेक्शन का नाम है। इसी कलेक्शन में 1971 में ये पोएट्री पब्लिश होती है। थ्रू आउट द मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया, रिटर्न डेट बता दिया 1961। अब समझिए, अभी पोएट में नहीं आएंगे, देखिए अभी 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 पोएट्री मत आइए, थोड़ा सा समझिए इस चीज़ों को कि पोएट्री का बैकग्राउंड क्या है। देखिए हम लोग जो कुछ भी करते हैं आसपास के लोगों को देख के करते हैं। तो आसपास के लोग कौन थे, अमेरिकन पोएट्स। अब अमेरिकन पोएट्स में भी कुछ किस तरह के जॉनरा, किस तरह के थीम पे लिखा जा रहा था। तो थीम एक्चुअली क्या है, intense, not only personal, intense personal topic, intense personal topic. यहीं से एक टर्म निकल के आता है confessional poet. Confessional sir, confessional का मतलब क्या होता है, नहीं स्वीकृत, जो ये अपनी चीज़ों को मानते हैं या बहुत सेल्फ होकर लिखते हैं, अपने सेमी ऑटोबायोग्राफिकल लिखते हैं, बहुत ही कन्फेशनल होते हैं, स्वीकार करते हैं चीज़ों के बारे में, चाहे वो समाज के बारे में हो फिर चाहे वो उनके बारे में हो। तो कन्फेशनल पोएट, यानी कन्फेशनल पोएट कौन कौन से थे, एन ए सेक्सटन, एक नाम ले लीजिए, आपको दिख रहा होगा, एन ए सेक्सटन हो गई, रॉबर्ट लोवेल हो गए या जॉन बेरमैन हो गए। John Berryman, N A Sexton, Robert Lowell, ये तीन आपको हम नाम बता देना कन्फेशनल पोएट के अंदर ही आते हैं। इसी में sylviaplath भी आती है, ठीक। अब हम समझते हैं पोएट जो टॉपिक है हमारा मिरर पोएम, इसके मिरर, देखिए किसी भी पोएट्री को पढ़ने से पहले सबसे पहले उसके टाइटल को पढ़िए, क्योंकि टाइटल बहुत बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल रखता है, वो पूरी पोएट्री का एक एसेंस रखता है। तो एक्चुअली व्हाट इज़ मिरर, आप क्या समझते हैं मिरर से? सर मिरर मतलब शीशा जिसमें हम अपना हम चेहरा देखते हैं, बिल्कुल राइट। सर मिरर एक अ, कैसे बताया सर, कलर क्या होता है उसको, कलरलेस होता है। अम, सर सिल्वर समझ लीजिए सर, सिल्वर, हाँ सिल्वर कलर कह सकते हैं, सिल्वर। देखिए जो मैं कर रहा हूँ ये ज़रूरी है, ठीक है। और सर सिल्वर और क्या हो सकता है मिरर में, सर वो हमेशा सच दिखाता है, नहीं ट्रू, कुछ गलत नहीं बताता आपको, ट्रू हो गया। सर और क्या हो सकता है मिरर से, ये इतनी चीज़ें हम समझ पा रहे हैं केवल टाइटल को पढ़ करके। मिरर एक ऐसी चीज़ जो कि हमें सच दिखाती है, सिल्वर कलर में होती है। अगर हम कलरलेस लेके चलते हैं तो वैसे तो हम पानी को भी सिल्वर बोल सकते हैं इस तरीके से। तो ये सब चीज़ें हमें केवल मिरर से समझ में आई। देखिए मुझसे अगर पढ़ना है तो आपको सब्र से पढ़ना पड़ेगा। एक चीज़ बताना भूल गया मैं, वो ये पोएट्री लिख के रख लीजिए, फिर वीडियो देखिएगा। पोएट्री लिखी हुई पढ़ने में होनी चाहिए, जैसे मेरे पास यहाँ पे है, ठीक है। हालांकि आपको यहाँ दिखाई देगी, लेकिन स्टिल मैं बोलूँगा इसको अंडरलाइन करो, तो उसको अंडरलाइन वहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है।
तो हम आप बात कर रहे थे कि मिरर समझ में आ गया चीज़ों के बारे में कि क्या क्या मिरर के बारे में हो सकता है। अब हम इस पोएट्री को पढ़ने की कोशिश करेंगे, आप कोशिश करेंगे हमारे साथ, हमें नहीं आती पोएट्री। एक्चुअली हम पढ़ समझेंगे कि पोएट्री पढ़ी कैसे जाती है। हम लाइन पढ़ेंगे, हम खुद ही कंफ्यूज हो जाएंगे, फिर हम दोनों साथ में मतलब निकालेंगे, ठीक है। तो मिरर पोएम हमने समझ लिया कि क्या क्या इसका मतलब होता है। अब चलते हैं, यहाँ लिखा है I am silver and exact. मैंने बोला कलर की बात हुई थी, colour silver. Sir exact, what is meaning of exact नहीं पता। सो आई का मतलब देखिए आई क्या आ रहा है, यहाँ से पता चलता है इस पोएट्री का स्पीकर कौन है। स्पीकर है मिरर, because mirror कह रहा है I am silver and exact. Sir आपने बोला था सर ट्रू, यस, एग्जैक्टनेस मतलब ट्रुथफुल। यहाँ पे एग्जैक्ट को लिख लीजिए, अंडरलाइन करिए, ऊपर लिखिए ट्रुथफुल, यानी बिल्कुल सटीक सच, और सिल्वर एक कलर है, ठीक। I am silver and exact, यानी हमें इंफॉर्मेशन मिल रही है, एक रीडर को इंफॉर्मेशन मिल रही है कि जो स्पीकर है वो एक सिल्वर कलर का है और वो ट्रुथफुल है, एग्जैक्ट, कोई एग्जैक्टनेस रखता है वो अपने, कोई आ, पहले से मनगढ़ंत कहानी नहीं रखता। मनगढ़ंत कहानी पहले से इंपॉर्टेंट वर्ड था हिंदी में जो मैंने बोला अभी आपको। I have no pre conceptions, मनगढ़ंत कहानी मेरे पास पहले से नहीं है भैया, जो दिखता है वही दिखाते हैं। प्री कंसेप्शन, कंसेप्ट समझे, कंसेप्ट समझो, मैथ में कंसेप्ट समझो, कंसेप्ट समझो, तो प्री कंसेप्ट जो पहले से ही कंसेप्ट हो, यानी पहले से सोचा हुआ। तो मिरर के पास ऐसा कुछ नहीं होता कि वो पहले से सोच के बैठे, नहीं हमें किसी को बूढ़ा दिखाना है, नहीं हमें किसी को जवान दिखाना है, नहीं हमें किसी को बच्चा दिखाना है, ऐसा कुछ नहीं होता। उसके पास कोई प्री कंसेप्शन नहीं। आखिर क्यों कह रहा है mirror, why why is saying this and why I am using he, because I think मैं उसको मैस्कुलिन ले सकता हूँ। तो वो प्री कंसेप्शन नहीं है उसके पास, वो एक्चुअली ये इसलिए बोल रहा है क्योंकि वो अपने बारे में रीडर को इन्फॉर्मेशन देता है, दे रहा है कि मैं आखिर हूँ क्या। I am a silver in colour and I am exact truthfulness, but I don't have any preconceptions about anyone. मेरे पास किसी के बारे में कोई पहले से इंफॉर्मेशन नहीं होती भाई। ठीक है, आगे चलते हैं। Whatever I see I swallow immediately. ये समझ में नहीं आया। What ever I सी, जो भी मैं देखता हूँ, ठीक है, I swallow immediately. Swallow, swallow मतलब होता है खाना, स्वॉलो मतलब क्या होता है खाना। किसी ऐसे हमने एक बाइट लिया तो I just swallow it Holi, पूरा खा लिया मैंने। आ, अगर आम होगा तो पूरा खा जाऊंगा। <laughs> तो आई स्वॉलो इमीडिएटली, मैं देखो दो वर्ड है, स्वॉलो एंड इमीडिएटली, दो बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। पढ़ रहे हैं ना, अच्छा लग रहा है आपको, आराम से चलेंगे, लंबी वीडियो चलेगी। आई स्वॉलो, स्वॉलो मतलब तो पूरा खा लिया, इमीडिएटली तुरंत ही, तो इधर is speed. लेकिन यहाँ पे जो हमारा सब्जेक्ट है वो है mirror, and mirror can't swallow because it is non living. <laughs> But this is speaking, this is a personification. The figure of speech is used here is personification. समझ में आया? मानवीकरण, किसी निर्जीव चीज को सजीव दिखाना। समझ में आ गया? मैं बता चल रहा हूँ, पर्सोनिफिकेशन फिगर ऑफ स्पीच यहाँ यूज हो रही है। एंड वो ये कह रहा है whatever I see I swallow immediately. जो इसीलिए उसके पास प्री कंसेप्ट नहीं है, बिकॉज वो जो देखता है वो तुरंत दिखाता है। There is no time gap between, नहीं मेरे सामने हम आ गए हैं और वो जो है जावा का मोबाइल बन के नया वो 2004 वाला वो बैठा हुआ है, दिखाएगा दिखाएगा, नहीं भाई ऐसा वाला सीन नहीं है। <laughs> वो एकदम एग्जैक्ट उसी समय रिफ्लेक्शन देता है, ठीक है। लाइट एमिटिंग बहुत तेजी से है। आई सोलो इमीडिएटली। अब यहाँ पे सोलो वर्ड को समझाने के लिए हम, मैं कह सकता हूँ कि नेक्स्ट स्टैंजा में समझेंगे हम, लेकिन मुझे लगता है मैं थोड़ा बहुत आपको समझा देता हूँ, वहाँ बहुत जल्दी क्लियर हो जाएगा। सोलो इट इमीडिएटली मतलब the picture, the person's picture, the person's image, वो पूरी की पूरी दिखाता है, सोलो इट कंप्लीटली। लेकिन सोलो वर्ड समझ में नहीं आया सर, खा कैसे लेता है? हम बताते हैं, आप इधर हो और मिरर उस तरफ है, लेकिन आप उधर भी दिख रहे हो। भाई मैं इधर भी हूँ। कोई जो पहली बार, जो कोई देखो पहली बार, अभी देखो, अभी मुझे याद है, अभी जो मूवी आई थी एडम, जो एडम आई थी, एडम नहीं ब्लैक एडम, ठीक है, तो ब्लैक एडम मूवी आई थी, उसमें एक सीन है, वो चार पाँच हज़ार साल बाद वो जगता है, तो वो शीशा देखता है, वो थोड़ा सा चक जाता, वो चकित हो जाता है, देखता है ये क्या है, ये तो मैं ही हूँ। तो वो कहता है, अ, इसमें जो जादू है कुछ, उसे पता नहीं ये शीशा क्या है, क्योंकि उसने कभी अपने आप को देखा ही नहीं। तो सोलो इट कम्प्लीटली मतलब हुआ कि उधर भी मैं ही हूँ, वो पूरा एक, एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर मैं समा गया हूँ। तो सोलो पूरा निगल जाना, वो पूरा कंप्लीटनेस है एकदम क्लैरिटी के साथ, और वो एकदम एग्जैक्टनेस के साथ है, वैसा ही वैसा दिखाई देगा जैसा इंसान एक्चुअली दिख रहा है। तो ये हुआ सोलो इट कम्प्लीटली, नहीं पूरा कंप्लीटली वो उस मिरर के अंदर चला जाता है। समझ में आ गया? ठीक है, मुझे लगता है समझ में आ गया, लेकिन आगे और समझ में आ जाएगा। जस्ट एज इट इज, बिल्कुल ऐसे ही, no change, just as it is मतलब कोई बदलाव नहीं करता, मैं बिल्कुल वैसा ही दिखा देता हूँ। समझ में आ रहा है? ठीक। अनमिस्टेड बाय लव और डिसलाइक। अनमिस्टेड नहीं समझ में आया सर, ठीक है सर कर लो। बाय लव और डिसलाइक, प्यार और नापसंद, ये समझ में आ गया, बीच में और लगा वो इंपॉर्टेंट है। अनमिस्टेड मतलब क्या होता है? There is so mist outside, बहुत कोहरा है, समझ में आ रहा है? मिस्ट, कोहरा। अनमिस्टेड मतलब मैं किसी भी कोहरे से, अभी मैं कोहरा लेके चल रहा हूँ, ढका नहीं हूँ, और वो कोहरा किस चीज़ का हो सकता है? प्यार का, नापसंद का। मैं किसी से प्यार नहीं करता कि मैं किसी से प्यार करता हूँ तो मैं उसको बहुत अच्छा दिखा दूँ, और मैं किसी को पसंद नहीं करता तो मैं उसे बुरा दिखा दूँ। नहीं नहीं, मैं अनमिस्टेड हूँ, मैं किसी भी चीज़ से कवर्ड नहीं हूँ, मैं किसी भी चीज़ से अफेक्टेड नहीं हूँ। यहाँ अनमिस्टेड के ऊपर एक लिख लो, अफेक्टेड बाय, किसी भी चीज़ से मैं प्रभावित नहीं हूँ, मैं अनमिस्टेड हूँ। मैं जो दिखाऊंगा वो एकदम एक्चुअली ट्रुथ होगा। मैं कोई भी चीज़ से आ, कहते नहीं आ, मिला हुआ नहीं हूँ मैं, ठीक है, या मैं मेरे अंदर कोई इम्प्योरिटी नहीं है। क्लियर? ओके, यहाँ तक देखो तीन लाइन क्लियर हो गई। I am silver and exact, I have no preconception, whatever I see I swallow immediately just as it is, unmisted by love और डिसलाइक। ठीक, मुझे लगता है मैंने सही से क्लियर कर दिए। आगे चलते हैं। I am not cruel, मैं निर्दयी नहीं हूँ। ये क्यों कह रहा है भाई? मैं बता रहा हूँ, वो इसलिए कह रहा है क्योंकि समटाइम वो किसी चीज़ को आ, नहीं, आप इसे ना देखा, मैं बता रहा हूँ, आप रिलेट कर पाओगे, अगर गर्ल्स देख रहे हैं तो रिलेट कर जाएंगी। अरे यार फिल्टर लगाओ ना, Instagram वाले से खींचो, स्नैपचैट से खींचो, वाई <laughs> जो मोबाइल में कैमरा आता है, जो कैमरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होता है पहले से, उसे बहुत क्लियर दिखाई देता है। इतनी इतनी नहीं मुझे देखना, वाई? ठीक है, ऐसे ही मिरर कह रहा है यार मैं बिल्कुल सही दिखाता हूँ, मैं किसी भी तरीके से क्रूअल नहीं हूँ। आप, अब मैं आपको जो दिखा रहा हूँ उसमें मेरी कोई भी क्रुएलिटी नहीं, निर्दयता नहीं है, मैं आपसे किसी भी तरीके से प्रेजुडिसेस नहीं रखता हूँ, ठीक है। तो वो क्या, वो कैमरा नहीं, वो मिरर कह रहा है, लेकिन एक्चुअली रियलिटी क्या है, लोग what they want to see, they want to see themselves very fair enough, very youthfully, very attractive, and mirror can't do that. समझ में आ रहा है? That's the answer यहाँ पे, I am not cruel, only truthful. ये मैं समझा चुका हूँ वहाँ पे पहले भी एग्जैक्टनेस में, मैं सिर्फ और सिर्फ सच दिखाता हूँ, ओनली ट्रूथफुल। अब ओनली ट्रूथफुल क्या हुआ, आप इसको यहाँ पे लिख लीजिए, अंडरलाइन कर लीजिए, that I am not affected, या फिर mirror is not affected by the person's apostrophe S, person's wish. मैं एक पर्सन जो मेरे सामने खड़ा है, मैं उसकी इच्छा से प्रभावित नहीं होता कि वो अपने आप को किसी तरीके से अच्छा देखने की चाहत में, में मेरे सामने खड़ा हुआ है, मैं उसकी चाहत की पूर्ति नहीं कर सकता। I can not fulfil हर और हिम या his wishes, मैं नहीं कर सकता। मैं वही शो करूंगा जैसा वो है, जैसा वो प्रेजेंटेबल है, जैसा वो दिख रहा है मुझे, मैं वैसे ही दिखाऊंगा, ठीक है।
आगे, most of the time I meditate on the opposite wall. देखिए यहाँ तक ये जो ये नहीं, एक लाइन छूट गई मुझे लगता है, जस्ट अ सेकेंड, एक लाइन छूट गई। The eye of a little god, हाँ यहीं से मुझे बताना है। ये जो ऊपर की चार लाइन थी, एक्चुअली ये जो है मिरर ये कह रहा था what I can't do, what I doing, what मैं एक्चुअली मैं करता क्या हूँ, what I am trying to do, what I always usually do, मैं जो अक्सर करता हूँ वही उसने बताया। मैं इस कलर का हूँ, मैं एग्जैक्ट हूँ, मैं डिसऑनेस्ट नहीं हूँ, मेरे अंदर कोई अनमिस्ड नहीं है बाय लव और डिसलाइक, उसने सब कुछ बताया। लेकिन नीचे से अब आपको थोड़े से और मोर क्वालिटीज़ पता चलती है मिरर की। वो क्या है? The eye of a little god. Mirror के पास क्या है? What mirror has, mirror has eye of a little god. इसमें एक वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है लिटिल। अब देखिए कैसे, वाई वाई लिटिल क्यों? sylviaplath जब लिख रही थी इसको तो उन्होंने लिटिल लिखना क्यों सही समझा? देखिए मैंने, मैं अपने बच्चों स्टूडेंट को सिखाता हूँ, जब भी पोएट्री पढ़ो पोएट के माइंड में घुसो, ऑलवेज ट्राई टू इंडल्ज, यहाँ पे घुसने की कोशिश करो in poet's mind. Little word बहुत इंपॉर्टेंट है। हम बताते हैं, आपने देखा है कि um, मैं बहुत कम देख पा रहा हूँ, थोड़ा हटो हटो, मैं बहुत सही दिख नहीं रहा मुझे। हम लोग बोलते हैं ना the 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 path of a vision, हम किसी भीड़ को देखना चाह रहे हैं, कुछ भी देखना चाह रहे हैं, तो हमारे विजन में, हमारे साइट में अगर कोई ऑब्स्टेकल होता है तो हम सही से देख नहीं पाते हैं। तो यानी फील्ड ऑफ विजन अगर हमारा कम है तो देयर इज ऑब्स्टेकल, हम ओपनली नहीं देख पाते चीज़ों को। तो फील्ड ऑफ विजन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वाई? अगर मिरर के पास आई है, जो कि यहाँ पे मेटाफरिकली है, जो कि यहाँ एजप्शन है, यहाँ पे वो रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करता है, लेकिन if mirror has an eye तो वो नैरो बाउंडेड है, वो बहुत सकरा है। उसके पास ये नहीं कि वो जहाँ से देख रहा है वो, वो फोर डायमेंशनल नहीं देख सकता, वो उतना ही देख सकता है जितना उसके चार कॉर्नर के फील्ड ऑफ विजन्स में आ रहा है। That's why he has a eye of God but little, little vision, समझ में आ रहा है? कॉर्नर्ड, उसके पास जो विजन है वो उसका बहुत ही स्लॉपी, वो कम है, ठीक है, नैरो बाउंडेड, इसको नैरो लिख लो, N A double R O W, narrow vision, ठीक है, नैरो फील्ड ऑफ विजन ऐसे कर लीजिए। The eye of little god four cornered, जैसे लिखा है फोर कॉर्नर्ड, जितना इस कॉर्नर के स्लैंट में या स्ट्रेट फॉरवर्ड मुझे दिखाई देगा उतना ही मेरा विजन है, उतना मैं क्लियरली देख सकता हूँ इस पूरे विजन में। अब इसी के बाद नेक्स्ट लाइन इससे इंपॉर्टेंट है, जुड़ी हुई है। मोस्ट ऑफ द टाइम वो देखता क्या है, अधिकतर टाइम वो क्या देखता है, most of the time usually वो क्या देखता है, most of the time I meditate on the opposite walls. इसको थोड़ा लाफेबल होना चाहिए। अधिकतर मैं सामने वाली दीवार पे मेडिटेट करता हूँ भाई साहब। मेडिटेट मतलब क्या होता है? साधना, किसी चीज़ को एकदम, actually meditation is a word of stillness.
कोई चीज़ रुकी होना, जब कोई स-, अपने सिद्ध में होता है या साधना में होता है, ठहरा हुआ होता है, स्टिल होता है। दैट्स द वर्ड मेडिटेट या मेडिटेशन, साधना, एक चीज पे रुकना, टिकना। तो मिरर के पास और वो है, वो क्या है, वो एकदम सामने देखता है, एकदम स्ट्रेट, ना इधर ना उधर। अब सामने है क्या उसके सामने? एक सामने एक दीवार है और वो दिन भर उसी को देखता है, जब तक कोई उसको नहीं देखने लगता <laughs> तब तक वो एकदम सामने देखता है। ठीक है, समझ में आ रहा? आगे चलते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। Most of the time I meditate, meditate मतलब है ना, मेडिटेट मतलब लिखो स्टिलनेस, ठीक है, ऑन द अपोजिट वॉल। ठीक है, एक वर्ड और मैं लिखवा देता हूँ, इंट्रोस्पेक्शन, आत्ममंथन, अपने अंदर की चीजों को सोचना, जो कि साधना में होता है, मेडिटेशन में होता है। स्टिलनेस, इंट्रोस्पेक्शन या tranquillity. Tranquillity, what is the meaning of tranquillity? Tranquillity means calmness, ठीक है, स्थिरता, कामनेस, ठीक है। So okay, I meditate on the opposite wall, clear हो गया। इट इज पिंक, ये जो वॉल है इट इज पिंक, ये पहला हमें जो एक सेटिंग मिलता है इस पोएट्री का। मिरर है, ऑब्जेक्ट है हमारा, जो, अ, सब्जेक्ट है वो भी जो है हमारा मिरर ही है, स्पीकर भी हमारा मिरर ही है। सेटिंग क्या है? सेटिंग मतलब कि आसपास का वातावरण क्या है, जहाँ पे वो है वहाँ पे वॉल है और वो वॉल पिंक कलर की है। Okay, but the pink colour, uh, shows, pink colour क्या शो करता है, आगे देखते हैं। It is pink with speckles, and what is the meaning of speckles? देखिए स्पेकल्स मतलब हुआ, um, कैसे समझाएं हम आपको, देखिए एक वॉल है, ठीक है, उसमें डॉटेड डॉटेड बने हैं ना, डॉट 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 डॉट, समझिए बच्चों के कमरे में तारे बने हों, ठीक है, लेकिन वो तारे और ब्लैक कलर में वाइट बने होंगे, लेकिन यहाँ पे पिंक कलर में डॉट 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 बने हैं, डॉट डॉट बने, स्पेकल्स बने हुए हैं, ठीक है, डॉटेड डॉटेड वॉल है। क्लियर हो गया। I have looked at it so long. अब इससे पहले ये हम पढ़ें, हमें पहले पिंक वर्ड को समझना पड़ेगा बिकॉज इट इज इंपॉर्टेंट। जहाँ पे शीशा लगा हुआ है, जहाँ पे मिरर है, जिस वॉल पे है, जिस तरफ देख रहा है वो, जिस वॉल पे भी है और जिस तरफ देख रहा है, लेकिन जिस तरफ वो देख रहा है उसकी इंफॉर्मेशन हमारे पास है, दैट इज हमारी सेटिंग। वो हमारी सेटिंग है इस पोएट्री की, कि वो एक पिंकिश वॉल उसके सामने है और वो स्पेकल्स है। तो इससे पता चलता है पहली बात, या तो वो गर्ल के एक बेडरूम में है, सबसे पहली चीज वो एक गर्ल के बेडरूम में, because pink colour related with girls, ठीक है, तो गर्ल्स के रूम में हो सकता है पहला। दूसरा, वो एक नर्सरी में है, जहाँ नर्सरी मतलब क्या है, जहाँ पे वो बच्चों नर्सरी नहीं, वो एक, एक ऐसा, अ, हॉस्पिटल का एक कमरा है जहाँ पे छोटे बच्चे जो है खेलते कूदते हैं, तो पिंकिश और स्पेकल्स की वजह से वो हमें इमेजिनरी यहाँ पे देखने को मिल रही है। ये एक रीडर अपना एक, अ, एनालिसिस कर सकता है, ठीक है। ये दो चीज़ हमने बताई थी, हमने आपको बता दी। ये यहाँ पे लिख लीजिएगा पिंक और स्पेकल्स में विजुअल इमेजिनरी, ये हमारी विजुअल इमेजिनरी है, ठीक है।
बिकॉज इससे जो है रीडर के माइंड में एक इमेजिनरी आती है, अच्छा एक कमरा होगा पिंक इस कलर का, ऐसे ऐसे, तो इसको बोलते हैं विजुअल। विजुअल मतलब विच कैन बी विजुअलाइज्ड, जिसको सोचा जा सकता है, मन में चित्र उसके जो है आ सकते हैं, ठीक है। ओके, मैं अच्छा पढ़ा रहा हूँ मुझे लग रहा है। <laughs> I have looked at it so long, I have looked at it so long मतलब मैं उसको बहुत देर तक देखता रहता हूँ, बहुत देर तक देखता रहता हूँ। ओके, उससे क्या होता है, I think it is a part of my heart. Okay, that's strange. It is object and it has a part of heart, feelings, emotions, heart में सब कुछ आ गया भाई सब। तो पर्सोनिफिकेशन यहाँ पे हाईली वाला हो गया। I think a part of my heart. Actually इसने क्यों बोला, हम इस पोएट्री के लिए पूछ सकता है what is the part of या which thing is a part of mirror's heart, that is the in front of the wall, जो उसके सामने है, जो उसके सामने जिसके पास पिंक कलर है, उस स्पेकल्स बने, वो उसके दिल का एक हिस्सा बन चुका है। वाई? इसके पीछे रीजन ये है, थोड़ा सा रोमांटिसिज्म में ले चलते हैं हम आपको। जिस इंसान को हम यूजुअली देखते हैं, चाहे वो हमारे पेरेंट्स हो, चाहे वो कोई भी हो, अगर वो डेली बेसिस पे हो और आवर के बेसिस पे हो, यूजुअली डेली हो और आवर्स आवर जाता है, तो हमें ऐसा लगता है वो मेरे अब हृदय का एक हिस्सा, यानी मेरा एक बहुत अटूट रिश्ता है उसके साथ। तो यहाँ पे मिरर के अंदर, हालांकि मिरर ने ऊपर एक वर्ड बोला हुआ है वो कि वो किसी भी लव और किसी भी डिसलाइक से अफेक्टेड नहीं है, उसके अंदर कोई लव नहीं, किसी से लव नहीं करता वो, और किसी से वो डिसलाइक भी नहीं करता। बट एक पहला हमें यहाँ पे ओपिनियन यहाँ पे मिलता है मिरर का, that mirror has a feelings and that feeling is for the wall, not for the person, for the wall. Why? Because वो दिन भर उसी को देखा करता है, तो उसको लगता है कि वो मेरा जो है दिल का एक हिस्सा है, एक पार्ट है, ठीक है। चलिए, बट इट फ्लिकर्स, लेकिन ये फ्लिकर्स है। अब फ्लिकर क्या है समझेंगे। Faces and darkness separate us over and over. Okay, faces समझ में आया, चेहरे, डार्कनेस समझ में नहीं आया भैया। Separate us over and over, separate मैंने अलग करता है, ओवर एंड ओवर मतलब बाद में बार बार करता है, ठीक है। तो पहला वर्ड हमें समझना पड़ेगा फ्लिकर्स। कह रहा है कि मैं, वो सामने जो वॉल है वो मेरे दिल का अब एक हिस्सा है, लेकिन ये, ये फ्लिकर हो जाता है। फ्लिकर माने क्या होता है? फ्लिकर माने होता है टिमटिमाना। एक और हिंदी में समझ लो लुपदुप, एक और समझ लो दिखना बंद होना, दिखना या बंद होना, मतलब कॉन्टिन्यूस फ्लो, ठीक है। इसको बोलते हैं फ्लिकर। फ्लिकरिंग इफेक्ट, कहीं Instagram पे कहीं आपने देखा होगा तो फ्लिकरिंग इफेक्ट वो भी होता है, लुप दुप लुप दुप, ठीक है।
It is a flicker, समझ में आ गया आपको? तो अब वो क्या कह रहा है कि सामने की वॉल कह रहा है ये फ्लिकर है, लेकिन मेरे लिए, लेकिन क्यों फ्लिकर है? ये, ये छुपता है, दिखता है, ऐसा, ऐसा कब होता है? ऐसा तब होता है जब faces and darkness separate us over and over. जब कोई इंसान का चेहरा मेरे और उसके बीच में आ जाता है, ये आ गए, अच्छा लो तुम ओल्ड हो, हटो, हाँ ठीक, अब दिख रहा है, ये लोग आ गए, बच्ची भी देख रही है अपना चेहरा, चुटैया देख रही हैं, सब देख रही हैं, बिंदी लगा रही, समझ रहे हैं तुम। Mirror actually wants to see that wall but the person is always trying to see himself herself, समझ में आ रहा? तो बीच में कोई आता है, उसके फील्ड ऑफ विजन में जब कोई फेस आ जाता है तो वो सामने वाले अपने हार्ट के पार्ट को देख नहीं पाता है। तो पहला है faces and that faces is human faces. दूसरा डार्कनेस, अब अंधेरा आ गया। अब यहाँ पे एक चीज हमें एक और पता चलती है that mirror has a kind of eye which only see when the light is there. ये क्यों कहा उसने? एक्चुअली मिरर में तभी आप कुछ देख सकते हो जब लाइट हो, बिकॉज मिरर आपको क्या करता है, मिरर जो है आपकी ही इमेज को एमिट करता है, आपकी तरफ से रिफ्लेक्ट करता है, तभी आप अपने आप को देख पाते हो, ठीक है। तो वो कह रहा है डार्कनेस की वजह से मैं, मैं अंधा हो जाता हूँ। जब डार्कनेस रात जब होती है तो मैं देख नहीं पाता हूँ, तो एक रात प्रॉब्लम आ गई बीच में और एक ह्यूमन फेस आ गया जो मुझे और उस पर्टिकुलर वॉल को मुझसे अलग करते हैं, बार बार आते जाते रहते, आते जाते रहते। That's why the word is used here flicker. समझ में आ गया? मुझे लगता है समझ में आ गया। अब यहाँ पे एक वर्ड है ओवर एंड ओवर, एक फिगर ऑफ स्पीच है डैकोप। डैकोप वर्ड का मतलब क्या होता है? जब डैकोप वर्ड नहीं, डैकोप फिगर ऑफ स्पीच का मतलब क्या होता है कि जब किसी पोएट्री में कोई वर्ड दो बार यूज होता है, यानी एक बार रिपीट होता है एक और बार सेम वर्ड, उसे हम समझते हैं डैकोप फिगर ऑफ स्पीच, ठीक है। क्लियर? ओके, क्लियर हो गया आपको। अब हम जब नेक्स्ट पढ़ते हैं, नाउ आई एम लेक। अब ये सेकेंड स्टैंजा हमारा यहाँ स्टार्ट होने जा रहा है। एक बार हम ऊपर दोबारा देख लेते हैं, मुझे नहीं लगता कुछ छूटा हुआ है। मैंने हार्ट बता दिया, पार्ट बता दिया, फ्लिकर्स हो गया, फेसेस, डार्कनेस, सेपरेट, ओवर, देख लीजिए आप भी देख लीजिए साथ में। लिटिल गॉड भी हो गया, फोर कॉर्नर हो गया, नॉट क्रूअल हो गया, ट्रूथफुल हो गया, सब इंपॉर्टेंट लाइन्स हैं, इंपॉर्टेंट वर्ड्स भी है, अनमिस्टेड हो गया, इमीडिएटली मैंने बता दिया, स्वॉलो हो गया, क्लियर, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ये नेक्स्ट स्टैंजा है, now I am a lake, that is hyperbole. भाई पर्सोनिफिकेशन करते हो तुम, अब नदी भी बन रहे हो, क्या हो रहा है, और मेटाफर भी साथ में ले रहे हो, किसी चीज़ की जो है कंपैरिजन कर रहे हो अपने आप को, अभी करेगा आगे। तो अभी लेक है, ओके, नहीं समझ में आया, इतना समझ में आया, नाउ आई एम लेक। अब मैं, अब यहाँ नाउ इंपॉर्टेंट है, अब मैं एक लेक हूँ। वाई लेक वर्ड क्यों समझेंगे, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से होने वाला है। लेक माने क्या होता है, एक जगह, एक रुका हुआ पानी या फिर पॉन्ड, नहीं, लेक नदी, नदी जो बहती रहती है, नदी विशाल नदी हो सकती है, ठीक है, depend upon the places to places. Lake नदी मतलब समझ लो बहुत बड़ा एरिया है जहाँ पे पानी भरा हुआ है, ठीक, ऐसे समझ लो। Now I am a lake, A woman bends over me, एक औरत आई है, <laughs> एक औरत आई है, वो बेंड्स ओवर मी, नहीं समझ में आया। बेंड्स ओवर मी, एक औरत आई है, the woman bends over me searching my reaches for what she really is, नहीं समझ में आ रहा। A woman bends over me, एक औरत आई है सामने, वो मेरे ऊपर झुक रही है, ठीक है, हमें थोड़ा समझ में आ रहा है कि हो सकता है वो मिरर में झुक के कुछ देखना चाह रही हो, थोड़ा बहुत समझ सकते हैं। लेकिन सर्चिंग माई रीचेस, ढूंढ रही है मेरी हदें, रीचेस माने क्या, मतलब पहुंच, मेरी हदें, for what she really is, नहीं समझ में आया। चलो हम समझता समझाते हैं। देखो एक्चुअली यहाँ पे एक पैट्रियार्कल सोसाइटी को समझना पड़ जाएगा, तब आप समझ पाओगे। जो टाइम है ना, जो टाइम है वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद जो टाइम है वो एक patriarchal dominated society. What is the meaning of patriarchal? Patriarchal मतलब एक government run by single man ना, मतलब वो तो होता है, लेकिन यहाँ पे पैट्रियार्कल मतलब है कि पुरुषवाद, समझे, पुरुषवाद हिंदी में, या फिर आ, मैं पुरुष प्रधान देश, तो वो भी एक्चुअली उस समय जो है डोमिनेटेड कौन था, आ, सत्ता में कौन था, दैट इज द मेल, पुरुष। एंड उनको क्या चाहिए, वो क्या उस समय highly educated and highly financially stable women नहीं थी, ठीक है। Even they are not allowed to do some more than things, only they are working the household things, they are born babies and caretaker, ये सब चीज़ों में ही उनको रखा जाता था, समझ में आ रहा। तो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी यानी पैट्रियार्कल। अब जब ऐसा होता है तब वुमेन के पास आ, उनके जीवन जीने के लिए क्या बच जाता है, या फिर देखो उनके लिए क्या ऐसा इम्पोर्टेंट है जो उनको सोसाइटी में स्टैंड करने में हेल्प करेगा। That is two things, the one is youth and the second is beauty. The one is youth, एक तो वो उनकी यूथ यानी कि जवान, और दूसरा उनकी ब्यूटी, दोनों ही उनको एक कॉम एक कॉमर्शलाइज जो है एक फाइनेंशियली स्टेबल लाइफ जीने में हेल्प करते थे उस वक्त। अब यहाँ पे चीज़ें बदल रही हैं। जो वुमेन उस समय शीशे के सामने खड़ी है, she is not stable right now because she is frustrating. Why sir, why sir आप फ्रस्ट्रेटिंग वर्ड कैसे बोल रहे हैं सर, हमें समझ में नहीं आ रहा कुछ। देखो, a woman bends over me, एक औरत आई है वो मेरे ऊपर झुकी जाती है। देखो ऐसा होता कब है, um, आपने वो देखा है, किसी को काजल लगाते हुए मिरर में, तो क्या होता है, काजल ऐसे दूर से नहीं लगाते, वो काजल ऐसे करके एकदम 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 शीशे में एकदम यहाँ पे एकदम घुस के एकदम ऐसे लगाते ताकि एकदम साफ दिखाई दे कहाँ लगा रहे हैं। गेटिंग माय पॉइंट, समझ रहे हो? तो बेंड्स ओवर मी का मतलब होता है टू सी क्लोजली that यार सच में झुर्रियाँ पड़ रही हैं क्या, समझ रहे हो? वो है यहाँ पे बेंड्स ओवर मी से वो actually wants to ensure herself क्या सच में मैं बुढ़ा रही हूँ क्या, मैं मैं सच में मेरी ओल्ड एज आ रही है क्या, मैं, मैं बूढ़ी हो रही हूँ क्या? I am just losing my beauty. ये है यहाँ पे बेंड्स ओवर मी का, ठीक है। आगे देखो, सर्चिंग माई रीचेस। अब सर्चिंग माई रीचेस का मतलब हुआ ढूंढ रही है reaches. Actually reaches is here the capability या ability to show the truthfulness, ability to show the truthfulness. कितनी ज़्यादा मैं सच्चाई दिखा सकता हूँ उसको। हाँ भैया तुम्हारी बड़ी बड़ी झुर्रियाँ पड़ रही, आओ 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 घुस जाओ आके, देखो ये देखो बड़ी सी <laughs> तो समझ रहे हो। तो वो एक्चुअली वो उसकी रीचेस देख रही है, सर्चिंग माई रीचेस, और उसमें साथ ही साथ for what she really is. ये यहाँ पे फिजिकल अपीयरेंस में बात कही है उसने, फिजिकल अपीयरेंस में यहाँ दो चीज़ आ जाती हैं। अब लेक को हम वापस लाते हैं। एक्चुअली हम लेक को फिजिकली इतनी दूर तक देख सकते हैं, but we can not जज what's inside the lake through our field of vision unless and until we deep down और डाइव और सब कुछ ऐसा कुछ ना करें, तब तक हमें लेक के अंदर का कुछ नहीं पता चलेगा। This is how the mirror is. It can only show, वो केवल दिखा सकता है, क्या दिखा सकता है? अपीयरेंस ऑफ समवन्स बॉडी, किसी को जो उसके सामने, या फिर आप एक्सटर्नल अपीयरेंस की बात कर लीजिए, but mirror can not show the internal beauty और ट्रूथफुलनेस, कुछ भी अंदर का नहीं दिखा सकता वो। अब वो ये कह रहा है, वो एक, वो सच में वो देखना चाह रही है मेरे मेरे ऊपर झुक करके कि वो असल में है क्या। वो एक्चुअली वो ये देखती ही नहीं है कभी कि वो अंदर से क्या है। यहाँ पे मिरर अपनी भी एक लिमिटेशन दे रहा है रीडर को कि listen, I can't show your beauty which is inside you, what you what you what you can't see yourself. तुम खुद से क्यों नहीं देख सकते हो? You can see, अपने आप बैठ करके इंट्रोस्पेक्शन तो करो। जैसे मैं वॉल के साथ कर रहा हूँ <laughs> अब वो मेरे दिल का पार्ट है, जैसे मैं कर रहा हूँ, तुम भी अपने साथ बैठ के करो। एक टाइम आएगा उसमें तुम एजिंग में जाओगी ही जाओगी, तुम बूढ़ी होगी ही होगी। डोंट, डोंट डिनाई दिस, इसको रिजेक्ट मत करो। एंड वुमेन भी वहाँ से ही बिकॉज ऑफ पैट्रियार्कल सोसाइटी। समझ में आ रहा? मुझे लगता है मैंने आपको काफ़ी बड़ा लेक्चर दे दिया इसमें। Searching my riches for what she really is, समझ में आ गया। अब एक देखो यहाँ पे आता है एक मिथ स्टोरी है, ग्रीक की मैथोलॉजिकल स्टोरी है, मैं आपको सुनाना चाहूँगा। ये फोटो देखिए, एक्चुअली वो बहुत डीपली देख रहा है ना, एक्चुअली ये पढ़ा हुआ sylviaplath ने, ठीक है। तो यहाँ पे एक पर्सन है जिसका पर्सन का नाम है नार्सिसस। एक ये पर्सन था, नार्सिसस टहल रहा था तो एक दिन जो है, आ, फूल वूल, आ, मतलब उस जगह पे देखने के लिए वो टहल रहा था और वो लेक के पास चला था। फूल तोड़ने के लिए झुकता है और झुकने में फूल उस लेक में, उस पानी में उसको अपना रिफ्लेक्शन दिख जाता है। और वो ऑलरेडी बहुत पहले से सुंदर चीज़ों से अफेक्टेड था, लेकिन once he saw himself in that reflection, उसमें जो रिफ्लेक्शन हुआ उसमें जब उसने देखा अपने आप को, ही फेल इन लव, वो प्यार में गिर गया, खुद ही के में <laughs> सेल्फ में गिर गया। और वो भाई साहब फिर वो, वो ज-, मरते दम तक उसने अपने से ज़्यादा किसी से प्यार किया ही नहीं, because वो अपनी आउटर ब्यूटी में बहुत ज़्यादा चला गया। ये यहाँ पे एक और आपको जो है एक एल्यूजन, यहाँ पे एक फिगर ऑफ स्पीच आप दे सकते हैं या फिर एक एफेक्ट लिटरेरी डिवाइस है यहाँ पे, जो कि हमें मैथोलॉजिकल स्टोरीज में देखने को मिलता है। ठीक है, ओके, चलो ये भी बता दिया मैंने, आगे चलते हैं। Then she turns to those liars, फिर वो, अब मेरा गुस्सा आ रहा है भाई, फिर वो जो है उन झूठों की तरफ मुड़ जाती है। Then she turns to those liars, वो झूठों की तरफ मुड़ जाती है। कौन है वो झूठे लोग? द कैंडल्स और द मून। <laughs> Because candles and the moon के पास जो डिम लाइट है और वो एक्चुअली किसी पर्सन की इमेज को रिवील नहीं करते हैं, वो किसी पर्सन को नहीं दिखाते हैं। तो ये इस वजह से कह रहा है वो दोज लायर्स की तरफ मुड़ जाती है। वो मैं एक्चुअली उसको जो बता रहा हूँ वो सच है, लेकिन वो लायर, वो जो कैंडल है, वो जो मून से जो रिफ्लेक्शंस आ रही लाइट की, वो कम, यहाँ पे कम लाइट की बात हो रही है। एक्चुअली यहाँ पे डिम लाइट की बात है। डिम लाइट में आप कोई भी चीज़ को क्लैरिटी से नहीं देखते, तो there is a, there is a, धुंधलापन वहाँ पे होगा, ठीक है, फेडिंग अवे वाली सीन होगी वहाँ पे, वो चीज़ क्लियर नहीं दिखाई देगी डिम लाइट में। कैंडल में बहुत ज़्यादा लाइट नहीं होती, अगर मिरर को शो कर रहा है, अगर वो पूरी प्रॉपर लाइट है तो वो एक्चुअली रियलिटी है, ठीक है। मून से भी ऐसा ही आपका डिम लाइट होगी, तो वहाँ पे क्या है, अनक्लियर, ब्लरीनेस है, वर्ड मुझे याद नहीं आता, ब्लरीनेस, धुंधलापन, ठीक है। ओके चलो एक वर्ड लिख लीजिए, सॉफ्ट लाइट यहाँ पे है। Then she turns those light. अब क्या देखिएगा कि मिरर ने कैंडल्स एंड, uh, जो मून है उनको क्या कहा है, उनको लायर कहा है, ठीक है, झूठा कहा है। आई सी हर बैक, अब बहुत अच्छी लाइन आ रही है, एंड रिफ्लेक्ट इट फेथफुली। जब वो मुझसे पलट जाती है ना, जब वो मुझे देख भी नहीं रही होती, जब वो मुझे देखना भी नहीं चाह रही होती, तो मैं उसका जो बैक है मैं उसको भी बहुत सच्चाई से दिखा रहा होता हूँ। कितनी अच्छी लाइन थी। मिरर ये कह रहा है जब वो मुझे नहीं भी देख रही होती तब भी मैं उसको सही सही दिखा रहा होता हूँ। मैं इवन शी अबेंडेंड मी, उसने मेरा साथ छोड़ दिया और दोस्त लायक की तरफ चली गई, वो झूठों की तरफ चली गई, लेकिन मैं उस पोजीशन में भी उसका जो बैक साइड है उसको भी मैं बहुत सच्चाई से दिखा रहा हूँ। ये मिरर कह रहा है, ठीक है।
आगे फेथफुली यहाँ समझ में आ गया, ठीक। She rewards me with tears and agitation of hands. Okay, she rewards me, मतलब कि सैडनेस टोन है, मोनोटनस, मोनोटनस वाली फीलिंग आ रही है। शी रिवॉर्ड्स मी, वो मुझे रिवॉर्ड करती है, किससे करती है? टीयर्स, रो करके। एक्चुअली यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जब वो, वो देखती है ऐसे करके अपने चेहरे को देखती है तो उसकी आंखें भर जाती होंगी। क्यों? She can't accept, she don't want to accept her appearance right now. वो नहीं चाहती इस चीज़ को, अपीयरेंस को एक्सेप्ट करना। अगर इसको हम सेमी ऑटोबायोग्राफिकल ले जाते हैं, 1961 में ले जाते हैं, तो हम ये देख पाएंगे 1961 में जब ये poetry sylviaplath लिख रही हैं तो उनकी एज नियर अबाउट 28 है। 28 साल की उम्र एक एजिंग एज होती है, उसमें वो मिरर को देख करके अपने आप को एक्सेप्ट नहीं करना चाह रही हैं। ठीक, चलो आगे चलते हैं। I see her back reflected faithfully, she rewards me with tears and agitations of hands. बहुत बहुत अच्छी इमेजिनरी, बहुत अच्छा विजुअलाइजेशन हम करेंगे इसमें। एजिटेशन क्या होता है? एजिटेशन मतलब होता है एंग्जाइटी, एजिटेशन मतलब होता है फ्रस्ट्रेशन एक तरह की। लेकिन ये फ्रस्ट्रेशन है किसके साथ? Agitation of hand. देखो हम बताते क्या होता है, जब कोई इंसान अपने आप को देखता है चेहरे पे और बहुत स्मार्ट स्मार्ट दिख रहा है तो हाँ दूर से ठीक है, अच्छा लग रहा हूँ मैं, लेकिन I am not looking good, या फिर मेरे चेहरे पे कुछ लग गया तो there is a agitation with my hands, anxiety, ऐसे ऐसे करना, चेहरे पर हाथ से जो मोशन आपको दिख रहा है, बार बार मिरर कह रहा है ये, ये मुझे देखती तो है मेरे अंदर, लेकिन बहुत एजिटेशन ऑफ हैंड्स देखती हूँ, बार बार अपने हाथों को गालों पे लगा रही है, कहीं माथे पे लगा रही है, कहीं कुछ लगा रही है, कहीं बाल देख रही है, तो बहुत एनजाइटी उसके हाथों में, वो जो है नर्वसनेस है, वर्ड is here nervousness, वो एक्सेप्ट नहीं कर रही, वो she is not happy by looking herself into me. ठीक है, ओके आगे चलते हैं। I am important to her, ये अच्छा ना <laughs> कह रहा है, ये आयरोनी भी है। क्यों? ऊपर देखिए लिखा हुआ है she rewards me with tears, नीचे लिखा है I am important to her. Mirror कह रहा है भले ही वो मुझे टीयर से रिवॉर्ड करती है, मुझे मेरे मुझसे मुझसे दुखी है, मुझ, मुझ, मुझे देखना भी नहीं चाहती है, लेकिन फिर भी मैं उसके लिए इम्पोर्टेंट हूँ। ये कुछ ऐसा है कि एक लवर बोल रहा है तुम भले ही मुझसे दूर चले जाओ, तुम भले ही उसके पास चले जाओ, कोई भी तुमको मुझसे ज़्यादा प्यार नहीं कर सकता, समथिंग लाइक दिस। तो I am important to her, मैं उसके लिए इम्पोर्टेंट हूँ। कैसे? She comes and goes, she comes and goes, she comes and goes. वो रोज आती है मुझे देखती है, रोज आती है देखती है, रोज आती है। तो इस रि-, इस रिपीटेशन की वजह से वो ये कह रहा है मैं उसके लिए इम्पोर्टेंट हूँ भाई, इम्पोर्टेंट हूँ। रोज आती है मेरे पास, रोज आती है, रोज देखती है अपने आप को, तो इम्पोर्टेंट हूँ मैं उसके लिए। क्लियर हो गया? आगे, Each morning it is her face that replaces the darkness. हर एक सुबह ये उसी का चेहरा होता है जो रिप्लेस करता है डार्कनेस को। यानी कि जैसे ही नाइट ख़त्म होती है, सबसे पहले जब मैं उस पर उठता हूँ, यानी सुबह उठता हूँ मतलब लाइट आती है, तो सबसे पहले मैं उसी को देखता हूँ। क्यों? ये उसी का चेहरा होता है जो डार्कनेस जैसे ही जाती है मैं उसको देखता हूँ। It replaces the darkness, she replaced the darkness sight. जो मिरर देख रहा है कुछ दिख नहीं रहा तो डार्कनेस है, लेकिन जैसे उसको कुछ दिखता है तो दिखता क्या है कि वो, वो मुझे या वो मुझ में खुद को देख रही है, ठीक है, ओके। इन मी, मुझ में, she has drowned a young girl, ये बहुत अच्छी लाइन है। And in me an old woman rises towards her day after day. Day after day में वही है डायोप है, ठीक है, डायकॉप, day after day like a terrible fish. आई बहुत अच्छी लाइन यहाँ पे, she has drowned a young girl. अब ड्राउंड वर्ड को ऊपर ले जाओ, मैंने कहा था ना सेकंड स्टैंजा में मिलेगा, ड्राउंड वर्ड को ऊपर ले जाओ स्वॉलोड से। उसने मुझ में एक डुबा दी है एक यंग गर्ल। यंग गर्ल का मतलब क्या है? एक उम्मीद डुबा दी है। इस वर्ड मैंने बस she, uh, she saw himself, she saw herself into me, she just wanting the hope to see, uh, young appearance, को अपने आप को जवान देखना चाहती है। तो वो मेरे अंदर उसने क्या डुबाया हुआ है, एक एक्सपेक्टेशन डुबोई हुई है कि वो अपने आप को जवान देखना चाहती है, एक यंग देखना चाहती है, चीयरफुलनेस देखना चाहती है, ब्यूटीफुल देखना चाहती है, ठीक है। एंड इन मी, लेकिन मुझ में उससे मिलता क्या है, an old, an old woman rising towards her, एक बूढ़ी औरत जो धीरे धीरे राइज हो रही है, धीरे धीरे उसकी तरफ आगे बढ़ रही है, एजिंग प्रोसेस चल रहा है। आज थर्टी, ट्वेंटी नाइन ऐसे करके, thirty, twenty nine, thirty, thirty one, thirty two ऐसे करके एक एज धीरे धीरे बढ़ रही है उसकी तरफ, डे आफ्टर डे, दिन प्रतिदिन। और ये जो day after day, day day दो बार आया ना, तो डाइकॉप यहाँ पे फिगर स्पीच हो गई। ये डे आफ्टर डे में लिखो रिपीटिंग, ठीक है। और एक चीज लिखो habitual expecting, habitual expecting, daily जो एक चीज की एक्सपेक्टेशन उससे होती है, ठीक है। दो वर्ड लिख लो यहाँ पे। यहाँ पे एक और चीज़ है, ये जो है आपका सिमली हो गया, लाइक लिखा हुआ है, like a terrible fish, simile होते हुए metaphor, like a terrible fish. यहाँ पे टेरिबल फिश का मतलब क्या हुआ, देखो एक भयानक मछली, कोई भी छोटी मछली जो है भयानक नहीं होती, उसको तो पट से मार के खा जाओ <laughs> ठीक है। तो छोटी मछली जो है भयानक नहीं कह सकते उसके, एक भयानक वर्ड के लिए मछली बोलने के लिए हमें वो मछली बड़ी चाहिए, और मछली जब बड़ी हो जाएगी तो वो नहीं, वो अपने एज पे है, वो काफ़ी बड़ी है, यानी कि उसका एज है, उसके अंदर कुछ उम्र है उसकी, ठीक है।
कम एज की मछली छोटी होती है। अब पिराना को मत उसमें इंक्लूड कर लेंगे सर जी, पिराना छोटी भी होती है लेकिन काटती बहुत अच्छा है, <laughs> तो उसको वो इंक्लूड मत करो। यहाँ पे क्या है, स्मॉल जो फिश होती है वो छोटी मानी जाती है, यंग एज की मानी जाती है, बच्ची मानी जाती है, ठीक है। लेकिन जो टेरिबल फिश, भयानक मछली, यानी कि उसकी यूथ जा चुकी है, वो टेरिबल, टेरिबल नहीं, यहाँ जो वर्ड है भयानक for just kind of appearance की वजह से है, उसकी जो चेहरा है वो अब टेरिबल हो गया है, वो सूदिंग फीलिंग नहीं देता जो कोई देख रहा है उसको, यानी एक्सेप्टेंस वाली फीलिंग नहीं देता उस ओल्ड वुमेन के लिए। अब कोई भी मैन एक एक्सेप्टेंस वाली फीलिंग से नहीं देखता उसको, सूदिंग अपीयरेंस नहीं रहा उसका, एक, एक अट्रैक्टिव फेस नहीं रहा उसका, ठीक है। यहाँ पे टेरिबल फिश में ये, ये था। एक और चीज़ थी वो एजिंग थी, उम्र यानी बढ़ रही है, ठीक है। ओके, एक वर्ड लिख लीजिए कि she don't recognise और she doesn't want to recognise her own reflection in the mirror. या तो वो पहचानती ही नहीं है क्योंकि उसके माइंड में तो वो, वो यूथ वाली एक इमेज बनी हुई है, या फिर वो पहचानना चाहती ही नहीं है, वो एक्सपेक्टेशन से भरी पड़ी है इसकी वजह से, ठीक है। अब आपको हम एक चीज़ बता देते हैं, वो है आपका किस किस लाइन में कौन कौन सा फिगर ऑफ स्पीच आया हुआ है, तो वो आपको बगल में दिखता रहेगा, वो आप वहाँ से देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, तैयार लिख सकते हैं आपका। तो सबसे पहले आपको देखिए कॉन्सोनेंस क्या होता है। कॉन्सोनेंस मतलब होता है कॉन्सोनेंट का रिपीटेशन, जो वॉवेल्स में नहीं आते, कॉन्सोनेंट का रिपीटेशन, ठीक है। एसोनेंस क्या होता है, वॉवेल्स का रिपीटेशन होता है। तो ये फिगर ऑफ स्पीच है, वो आपको दिख रहा होगा। मेटाफर, उसके बाद डायकोप, डायकोप मैंने आपको बता दिया। सिमली मैंने आपको बताया, सिमली पता है आप तो थर्ड ईयर में है, सिमली हो गया। इमेजरी, जहाँ पे इमेजरी, जहाँ पे एक इमेज आती है, इमेजरी हो गया। एल्यूजन मैंने आपको बताया था, वो नार्सिस वाली जो है स्टोरी। एक होता है इंजैममेंट। इंजैममेंट क्या होता है? इंजैममेंट क्या होता है कि कोई लाइन खत्म तो हुई है लेकिन उसकी परफेक्ट मीनिंग निकालने के लिए सेकंड लाइन हमें पढ़नी पड़ जाती है, नहीं पहली लाइन अधूरी एक लगती है हमें, उसकी पूरी मीनिंग नीचे लिखी होती है, जैसे कि अधूरापन लगता है वहाँ पे, एक, एक कटा कटा से एक आधा आधा सा पन लगता है, उसे इंजैममेंट कहते हैं। एक्चुअली ये तब यूज़ किया जाता है जब पोएट चाहता है कि एक रीडर रुके ना, वो पढ़ता जाए पढ़ता जाए पढ़ता जाए पढ़ता जाए, ठीक है, समझ में आया? उसे एंजैममेंट फिगर ऑफ स्पीच कहते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि मैंने इसमें ऐसा कुछ नहीं छोड़ा। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है कि सर ये नहीं पढ़ा, सर आपने ये नहीं पढ़ाया, सर आपने ये नहीं बताया, ये टॉपिक रह गया, ऐसा कुछ रह गया, तो comment box is yours. Otherwise कैसा लगा मुझसे पढ़ के ये पर्टिकुलर पोएम, कमेंट बॉक्स में मेरी मेहनत को थोड़ा सा तो आप प्रेस कर सकते हैं, थोड़ा सा कर सकते हैं, दैट्स माय एक्सपेक्टेशन। मैं आपको, मैं आपको क्या, मैं आप मिरर में नहीं देख रहा, मैं कैमरे में देख के बोल रहा हूँ। और क्लास आप, आप ज्वाइन कर सकते हैं। मुझे लगता है मैंने आपको समझा दिया है किस तरीके से जो है वहाँ पे लाइव क्लास में पढ़ाया जाता है। डेढ़ घंटे की क्लास होती है, तीन टीचर्स पढ़ाएंगे आपको। जब मैं क्लास ओपन कर रहा हूँ सेकेंड जनवरी से, there will be no any obstacle for you to understand the concept, everything, सब कुछ <laughs> वहाँ पे समझ में आएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। Till then keep studying and keep watching this channel.